मित्रों नमः संस्कृत sanskrit devvani ganga चैनल पर लघुसिद्धान्त कौमुदी का प्रकरण चल रहा है। उसी प्रकरण में हम इसके पहले तक हमने जो है स्थानों की चर्चा की, स्थानों के बाद हमने अभ्यंतर प्रश्न की चर्चा की और अभ्यंतर प्रश्न के बाद जो प्रश्न के दो भेद बताए गए थे, तो अभ्यंतर प्रश्न की चर्चा करने के बाद हम जो है बाह्य प्रश्न की चर्चा करेंगे कि बाह्य प्रश्न कितने होते हैं। तो पहला ही टॉपिक लिखा है कि बाह्य प्रयत्नस्तो एकादशधा। बाह्य प्रश्न कितने होते हैं? एक और दस अर्थात ग्यारह प्रकार के होते हैं। कौन कौन से हैं? विवारः, संवारः, श्वासो, नादो, घोषो, अघोषो, अल्पप्राण, महाप्राण, उदात्तो, अनुदात्त मन उदात्त और अनुदात्त, स्वरितश्चेति और स्वरित होते हैं। तो जो यह ग्यारह प्रकार हैं, कौन कौन से? विवार, संवार, नाद, घोष, अघोष, अल्पप्राण, महाप्राण, उदात्त, अनुदात्त और स्वरित। तो इनमें से आपको कुछ चीज़ें पढ़ाई गई हैं, जैसे उदात्त को पढ़ाया गया है, अनुदात्त को पढ़ाया गया है, स्वरित क्या है। तो जब इसकी टॉपिक चल रही थी हमने वहाँ पर बताया था कि उदात्त, अनुदात्त और स्वरित यह केवल स्वरों के भेद होते हैं। किसके भेद होते हैं? स्वरों के भेद होते हैं। स्वरों के कौन कौन से भेद होते हैं? स्वरों के ह्रस्व होते हैं, दीर्घ होते हैं, प्लुत होते हैं, उदात्त, अनुदात्त और स्वरित यह केवल और केवल स्वरों के भेद होते हैं। अब हमें पढ़ना बाकी क्या बचगा बचा है? विवार, संवार, श्वासो, नादो, घोषो, अघोषो, अल्प प्राणो, महाप्राण। तो इन्हीं की केवल हमें चर्चा करनी है। तो नीचे इसकी वृत्ति लिखी गई है कि खरो विवारा श्वासा अघोषाश्च। क्या लिखा गया है? खरो विवारा श्वासा अघोषाश्च। तो इस वाक्य का अर्थ होगा खर एक प्रत्याहार है, खप छठत से लेकर सक्सर के र तक जाएंगे, उसके अंतर्गत या उसके मध्य जितने वर्ण आएंगे उन्हीं वर्ण, वही वर्ण क्या है? विवार है, श्वास है, अघोष है। कौन कौन से? खर प्रत्याहार में। खर प्रत्याहार में क्या आएगा? ख, फ, छ, ठ, थ, उसके बाद च, ट, त, क, प, उसके बाद श, श, स। तो यह वर्ण क्या है? खरो विवारा श्वासा अघोषा। खर प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले वर्ण क्या कहलाएंगे? अघोष कहलाएंगे। उसके बाद दूसरा सूत्र लिखा गया हसह संबारा नादा घोषाश्च। हसह संबारा नादा घोषाश्च। हस प्रत्याहार के अंतर्गत हस प्रत्याहार का वर्ण कहाँ से लिया जाएगा? तो है वरट के, है वरट के ह से लेकर और जबगढ़ दस, जबगढ़ दस सूत्र तक जाएंगे, जब दस के स तक जाएंगे तो उसके अंतर्गत हस प्रत्याहार के अंतर्गत आते हैं। तो इसके अंतर्गत ह, य, व, र, ल और उसके बाद ल और उसके बाद वर्ग के पंचमाक्षर, वर्ग के चतुर्थ अक्षर और वर्ग के तीसरे अक्षर, वह क्या है? संबार है, नाद है, घोष है। क्या क्या है? संबार है, नाद है, घोष है। एक बात और है कि जो वर्ण संबार होगा वह कभी विबार नहीं होगा, जो वर्ण नाद होगा वह कभी श्वास नहीं होगा, जो वर्ण घोष होगा वह कभी अघोष नहीं होगा, जो वर्ण घोष होगा वह कभी अघोष नहीं होगा। या जो वर्ण विबार होगा संबार नहीं होगा, श्वास होगा तो नाद नहीं होगा, अघोष होगा तो वह कभी भी वर्ण घोष नहीं होगा। तो जब यह हम चीज़ें जान गए कि कौन से वर्ण विबार हैं, कौन से वर्ण श्वास हैं या घोष हैं, कौन से वर्ण संबार है, नाद है, घोष है, इसको दूसरे प्रकार से जाना जाए कि सभी वर्गों के, सभी वर्गों के प्रथम अक्षर, द्वितीय अक्षर, प्रथम अक्षर, द्वितीय अक्षर और तीनों श, और तीनों श वह क्या है? संबार है, वह क्या है? विबार है, श्वास है, घोष है। आप देख लीजिए, ख से द्वितीय वर्ग वर्ण स्टार्ट होता है माहेश्वर सूत्र में और कहाँ तक जा रहे हैं? सक्सर तक जा रहे हैं, माने तीनों श तक। तो प्रत्येक वर्ग के पहले दूसरे अक्षर और तीनों श, स, ख, श या तालव्य श, मूर्धन्य श, दंती श, वह क्या है? विबार है, श्वास है, अघोष है। तो इनकी संख्या कितनी हो गई? तो इनकी संख्या कितनी हो गई? तो पाँच पाँच दस और तीन तेरह, इनकी संख्या कितनी हो गई? तेरह हो गई। हस संबारा नादा घोषास, जो हस प्रत्याहार के अंतर्गत वर्ण आते हैं, तो हस प्रत्याहार के अंतर्गत ह, य, व, र, ल कितने वर्ण आते हैं? पांच इधर हो गए और सभी वर्गों के तीसरे, चौथे और पांचवें अक्षर, तो यहाँ पर इन, इनकी संख्या कितनी हो गई? पंद्रह हो गई। इनकी संख्या कितनी हो गई? पंद्रह हो गई। तो अब इससे हमें पता चला कि हस प्रत्याहार के अंतर्गत कितने वर्ण आते हैं? पंद्रह आते हैं। और खर प्रत्याहार के अंतर्गत कितने वर्ण आते हैं? तेरह आते हैं। अब हमारा अगला टॉपिक है कि अल्प प्राण क्या है, महाप्राण क्या है। तो इसके लिए एक सूत्र है कि वर्गाणाम प्रथम तृतीय पंचमा यणश्च अल्प प्राणा। वर्गाणाम प्रथम तृतीय पंचमा यणश्च चाल्प प्राणा। वर्गों के पहले, तीसरे, पांचवें और यण प्रत्याहार में जो वर्ण आते हैं वह अल्प प्राण है। अल्प प्राण का मतलब होता है वायु। प्राण का मतलब क्या होता है? वायु। जब हम वर्ण को उच्चारण करने में हमें वायु की कम आवश्यकता पड़े, ऐसे वर्णों को हम अल्प प्राण कहते हैं। तो वर्गाणाम माने सभी वर्ग, वर्ग पांच हैं, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग। तो उन पांचों वर्गों के प्रथम अक्षर माने क, च, ट, त, प। तृतीय अक्षर ग हो जाएगा, ज हो जाएगा, ब हो जाएगा, ग होगा, ड होगा। तो ये सब अक्षर क्या है? तृतीय। पंचमाक्षर य, म, ङ, ण, न। तो वर्गों के प्रथम, तृतीय और पंचम और यणश्च, यणश्च माने यण ये प्रत्याहार है, तो यण प्रत्याहार में य, व, र, ल आते हैं और यण प्रत्याहार के अंतर्गत अंतस्थ व्यंजन भी आते हैं। य, व, र, ल को यण प्रत्याहार में आते हैं, उन्हीं को दूसरे शब्दों में कहें तो अंतस्थ व्यंजन। तो वर्गों के प्रथम, तृतीय, पंचम और अंतस्थ व्यंजन क्या है? अल्प प्राण है। दूसरी लाइन लिखी गई, वर्गाणाम द्वितीय चतुर्थो सलश्च महाप्राणा। वर्गाणाम सभी वर्गों के माने पांचों वर्गों के दूसरे और चौथे अक्षर माने ख, छ, थ, ठ, ये सब क्या है? द्वितीय वर्ण है। चतुर्थ वर्ष में आ जाइए, घ, झ, भ, ये सब क्या है? चतुर्थ अक्षर है। तो वर्गों के द्वितीय और चौथे अक्षर और सलश्च, सल प्रत्याहार के अंतर्गत तीनों स, दंती स, मूर्धन्य स, तालव्य स और क्या आते हैं, और इन्हीं तीनों स को हम क्या कहते हैं? ऊष्म कहते हैं। और सल प्रत्याहार में ह भी आता है, तो सल प्रत्याहार माने सक्षर से लेके हल तक, तो तीनों श और ह यह क्या है? महाप्राण है। तो वर्गों के द्वितीय, चतुर्थ, सलस का दूसरे शब्दों में कहें ऊष्म व्यंजन, वह क्या है? महाप्राण है। वह वर्ण क्या है? महाप्राण है। तो यहाँ जो बताया गया कि बाह्य प्रयत्न ग्यारह प्रकार के होते हैं, विवार, संवार, नाद, घो, नाद, श्वास, उसके बाद घोष, अघोष, अल्प प्राण, महाप्राण, उदात, अनुदात और स्वरित। उसके बाद लिखा गया कौन से वर्ण किसमें जाएंगे, तो लिखा गया नीचे एक सूत्र है कि खरो विवारा श्वासा अघोषाश्च, खर प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले वर्ण विवार हैं, श्वास हैं, अघोष हैं। दूसरी लाइन में लिखा गया हस संवारा नादा घोषाश, हस प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले जो वर्ण होंगे वह संवार है, नाद है, घोष है। उसके बाद बताया गया कि वर्गाणाम प्रथम तृतीय पंचमा यणश्च चाल्पराणा, तो जो वर्गों के प्रथम प्रथम अक्षर, तृतीय अक्षर और पंचम अक्षर और अंतस्थ व्यंजन अल्प प्राण है। वर्गाणाम द्वितीय चतुर्थो सलश्च महाप्राणा, वर्गों के दूसरे चौथे और उसमें व्यंजन क्या है, महाप्राण है। अब हम इसके आगे चलते हैं। तो इसके बाद जो है हम वर्णों का वर्गीकरण पढ़ेंगे। अभी इसके पहले हमने भेदों को पढ़ा, स्थान क्या है, प्रयत्न क्या है। अब एक स्वरूप में सभी वर्णों का विभाजन किया गया कि किन किन वर्णों को क्या क्या नाम देना चाहिए। तो पहला ही सूत्र लिखा है कादयो मावसानाः स्पर्श, क आदि और म अवसान तक माने समाप्ति तक जितने भी वर्ण आएंगे क आदि से लेकर म अवसान तक माने म की समाप्ति तक, इसके बीच में जितने वर्ण आएंगे वह स्पर्श व्यंजन कहे जाएंगे। कादयो मावसाना स्पर्शा। दूसरा है इसमें यणोन्तस्था, जो यण प्रत्याहार में वर्ण कहे गए हैं वह अंतस्थ है, अर्थात य व र ल वर्ण क्या है, अंतस्थ है। तीसरा इसमें बताया गया सलह उष्माणा, जो सल प्रत्याहार है उस प्रत्याहार में जो वर्ण आएंगे तो तालव्य स, मूर्धन्य स, दंती स और ह, यह कैसे वर्ण है, ऊष्म व्यंजन है। अचह स्वरा, अच को क्या कहते हैं, स्वर, माने अच प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले वर्ण क्या है, स्वर है। अगला है क ख इति, कखाभ्याम प्रागर्ध विसर्ग सदृशो जिह्वा मूली। तो क ख के पहले प्रागर्ध माने पहले अर्ध विसर्ग जैसा अगर चिन्ह दिखाई दे तो उसका उच्चारण स्थान अर्थात ऐसे वर्ण को जिह्वा मूलीय वर्ण कहना चाहिए। अगला दिया है प फ इति, प फ इति पफाभ्याम, अर्थात प और फ के पहले प्राक अर्ध माने के पहले अर्ध विसर्ग सदृश, यदि अर्ध विसर्ग जैसा चिन्ह दिखाई दे तो उस प फ का का नाम क्या होगा, उपधमानीय होगा। क्या होगा, उपधमानीय होगा। अंग अह इत्यचः परानुस्वार विसर्गो, जो अ है, अंग है और अ है, इसको क्रमशः जो है अनुस्वार और विसर्ग समझना चाहिए। यह अनुस्वार है और यह क्या है, विसर्ग। तो वही बताया है जो ये क्रम से दिए गए हैं अंग अह इत्यचः जो है इस प्रकार के अच को माने ये जो क्रम से लिखे गए हैं इसे जो है पहले वाले को अनुस्वार और बाद वाले को विसर्ग समझना चाहिए। तो ये वर्गों का एक प्रकार का वर्गीकरण हो गया कि कादयो मावसाना स्पर्शा से क से लेके म तक के वर्ण स्पर्श है। यण प्रत्याहार में जो वर्ण थे वह अंतस्थ व्यंजन हो गए। सल प्रत्याहार में जो वर्ण थे वह ऊष्म हो गए। जो अच प्रत्याहार के अंतर्गत आते थे वह क्या हो गए? स्वर हो गए। तो यहाँ सारे वर्णों की चर्चा की गई। कुछ चिन्हों के हिसाब से वर्णों का उच्चारण स्थान बदला तो क ख इति, तो कखाभ्याम प्रागर्ध विसर्ग सरिसो जिह्वा मूली, अर्थात क ख के पहले अर्ध विसर्ग जैसा चिन्ह दिखाई दे तो वह जिह्वा मूलीय वर्ण कहलाएंगे। प फ इति पफाभ्याम प्रागर्ध विसर्ग सरिस, यदि प फ के पहले अर्ध विसर्ग जैसा चिन्ह दिखाई पड़े तो वह क्या है? उपधमानी वर्ण कहलाएंगे। अंग अह इत्यच परानुस्वार विसर्गौ, तो यह जो सूत्र बताएगा कि अंग और अह, जो इसमें अंग में अनुस्वार दिखाई पड़ा, अ में विसर्ग दिखाई पड़ा, यह क्रमशः क्या है? अनुस्वार है और विसर्ग है। ये वर्णों का वर्गी था और वर्णों के वर्गीकरण से हमें पता चला कौन से वर्ण स्पर्श है, कौन से यणोअंतस्था है। तो जब आपको हमने स्पृष्ट ईषत् स्पृष्ट पढ़ाया था तो स्पृष्ट वर्ण क्या है? स्पर्श, माने वहाँ पर क कादयो मा अवसाना स्पर्श, स्पृष्ट वर्ण के अंतर्गत क्या आते हैं? स्पर्श व्यंजन आते हैं। तो वहाँ पर ये जो है यह नहीं बताया गया स्पर्श स्पर्श व्यंजन है क्या, तो यहाँ इस सूत्र में क्लियर किया गया कादयो मा अवसाना स्पर्शा। उसके बाद नीचे एक सूत्र मिला था यणश्च अल्प प्राणा, यण क्या है? तो बताया गया कि यण क्या है? अंतस्थ है। क्या है? अंतस्थ है। सलश्च महाप्राणा, आपने अभी इसके पहले सूत्र पढ़ा था, तो सलश्च महाप्राण सल बताया कि सल क्या है? उष्म व्यंजन है। अच क्या है? स्वर है। क ख इति कखाभ्याम प्रागर्ध विसर्ग सरिसो जिह्वा मूली, जो क ख है अगर इनके पहले अर्ध विसर्ग जैसा चिन्ह दिख जाए तो वह जिह्वा मूली वर्ण कहलाएंगे। यदि यही वर्ण अर्ध विसर्ग प फ के पहले दिखाई पड़ जाए तो वह क्या कहलाएगा? उपधमानीय कहलाएगा। तो अंग अह इत्यचः परानुस्वार है, अंग में जो हमें बिंदी दिखाई पड़ रही है वह अनुस्वार है, अह में जो हमें विसर्ग दिखाई पड़ रहा है, दो बिंदी दिखाई पड़ रही है, वह क्या है? विसर्ग है। तो यह वर्गों का वर्गीकरण था। तो अब हम अगले सूत्र की तरफ चलेंगे, लेकिन अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। हाँ, यदि चैनल पर प्रथम बार है या चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। नमः संस्कृताय, शुभ संध्या, शुभ रात्रि।